Hello friends, my name is Shivani Mishra. Please मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। तो चलिए डिज़ाइन की तरफ चलते हैं। तो देख लीजिए मैंने ब्लाउज़ को कट कर दिया है। मैंने ब्लाउज़ की जो लेंथ रखी है थर्टीन पॉइंट फाइव इंच है। थ्री इंच की चौड़ाई देते हैं हम गले की मार्किंग कर देते हैं और नीचे के साइड भी थ्री इंच की चौड़ाई पे हम मार्क कर देते हैं। तो मैंने दोनों साइड से देखिए इक्वल मार्क कर दिया है। अब मैं गले का लेंथ टेन इंच रख रही हूँ, तो टेन इंच पे मार्क करेंगे। देखिए मैंने पूरा मार्किंग कर दी, इसको मैंने स्ट्रेट लाइन से पूरा देखिए बराबर कर लिया है। अब मैं डिज़ाइन बनाऊंगी इस पर। तो यहाँ से देखिए मैंने डेढ़ इंच पे मार्क कर दिया। अब यहाँ से मैं देखिए थोड़ा क्रॉस में मार्किंग कर रही हूँ। अब पूरा हम बराबर कर देंगे और एक इंच मैंने इधर साइड से एक्स्ट्रा किया है। तो देख लीजिए मैंने जैसे मार्किंग की थी सेम वैसे ही कट कर दिया है। इसी तरीके से आप भी अस्तर को कट कर दीजिएगा। अब हम ब्लाउज़ का कपड़ा लेंगे और सेम उसको भी ऐसा ही कट करेंगे जैसे मैंने अभी अस्तर को कट किया है। तो मैंने देखिए इसके गले को भी सेम ऐसे ही कट कर दिया है। अब इसको हम स्टिच करेंगे। अस्तर और कपड़े को बिल्कुल बराबर कर दीजिएगा। फिर इसके बाद पहले हम गले को स्टिच कर देते हैं। तो देखिए मैंने गले को पूरा स्टिच कर दिया है अच्छे तरीके से। अब इस पे हम कट्स लगाएंगे। तो अस्तर पे देखिए पूरा अच्छे तरीके से हम कट्स लगा देते हैं गले पे। तो मैंने पूरे गले पे कट्स लगा दिए। अब इसको हम उलट कर सीधा करेंगे। तो अच्छे तरीके से हम सही करते हैं, पूरा उलट कर हम इसे सीधा कर देते हैं। तो गले को मैंने देखिए पूरा सही कर दिया। अब इसको मैं एक सिलाई लगा लेते हैं और पूरे गले पे एक सिलाई लगा के स्टिच कर देंगे। तो मेरा गला देखिए कम्प्लीटली स्टिच हो चुका है। अब हम पूरे ब्लाउज़ की stitching करेंगे। अस्तर और कपड़े को बराबर करते हुए पूरे ब्लाउज की अच्छे तरीके से stitching कर लेते हैं। तो देखिए पूरे ब्लाउज़ की stitching मैंने कम्प्लीटली कर दिया है। अब मुझे गले पे डिज़ाइन बनाना है, तो मैं आपको डिज़ाइन बना के दिखाती हूँ। इसको एक साइड कर दिया है और ये मैंने कपड़ा लिया है, तो इसको मैं डबल फोल्ड करती हूँ, इसकी थोड़ी सी चौड़ी पट्टी बना लेती हूँ। तो मैंने पट्टी स्टिच कर दिया। अब इसको मैं उलट कर सीधा कर देती हूँ।
तो मैंने देखिए इसको सीधा कर दिया, हाथों की सहायता से थोड़ा इसे प्रेस कर दीजिएगा। अब हम डेढ़ देखिए two point sorry two point two inch पे हम इसकी लंबाई रखते हुए पूरा बराबर में हम इसको फोल्ड कर दिए हैं। सभी पार्ट्स 2.2 इंच के ही हैं। अब मैंने देखिए इसको कट कर दिया, इसको मैं डेकोरेट करूँगी तो गोल्डन कलर की मैंने छोटी वाली मोती लिया है। अब बीच में हम इसके जो मनी लगा के डेकोरेट करेंगे तो मैं कैसे इस डिज़ाइन को बना रही हूँ आप वीडियो में बिल्कुल क्लियर देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा ये। तो देखिए मैंने मोती कैसे लगाई इस पर, इसी तरीके से सेम आप भी करिएगा जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। तो ये देखिए एक मेरा कंप्लीट हो चुका है। इसी तरीके से जो दो बच्चे हुए हैं उनको हम बनाते हैं। इस पर भी हम गोल्डन कलर की मोती लगाएंगे। ये देख लीजिए इस पे भी गोल्डन कलर की मोती लग चुकी है। इसी तरीके से एक और हम बना के आपको दिखाते हैं जिससे आपको अच्छे तरीके से बिल्कुल समझ में आ जाए। तो देख लीजिए मैंने आपको तीन डिज़ाइन बना के दिखा दिया है, तो आपको समझ में आ ही गया होगा। इसी तरीके से आप जितने भी लगे डिज़ाइन उतने बना दीजिएगा। चलिए मैं आपको आगे का डिज़ाइन दिखाती हूँ। तो ये मैंने ब्लाउज़ लिया है, अब इस पर हम मार्किंग कर देते हैं जैसे मुझे डिज़ाइन को बनाना है। तो मैंने दोनों साइड से मार्किंग देखिए कर दिया है। अब मैं रेड कलर का ये कपड़ा ली हूँ, इसको पहले इसके ऊपर हम रख के थोड़ा सा प्रेस कर देंगे तो इस पर भी मिल्टन चाक की मार्किंग आ जाएगी। इस तरीके से आप कर दीजिएगा। फिर इसके बाद हम उस जगह से cutting कर देते हैं। तो यहीं से हम कट कर देंगे जहाँ से मार्किंग आई है। अब इसको हम स्टिच करेंगे ब्लाउज के साथ में। तो पहले हम इधर साइड से स्टिच कर देते हैं, एक साइड से ब्लाउज पे पूरा। एक साइड से देखिए मैंने stitching कर दी है। अब दूसरे साइड से हमें स्टिच करने के लिए मैंने जो डिज़ाइन बनाई है देख लीजिए, उससे हम बराबर में मार्क कर देते हैं। तो पूरा देखिए मैंने मार्किंग कर दी है। अब यहीं से हम इसको कट कर देते हैं। तो मैंने देखिए cutting कर दी है इसकी। अब इस साइड से भी हम स्टिच कर देंगे पूरा।
देखिए इस साइड से भी ये स्टिच हो चुका है। अब इसके ऊपर से हम डिज़ाइन स्टिच करेंगे। तो मैंने दोनों साइड से पट्टी को स्टिच कर दिया है। अब डिज़ाइन में स्टिच करेंगे तो मैं डिज़ाइन ले लेती हूँ और इस पर आपको स्टिच करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने डिज़ाइन ले लिया है। अब किस तरीके से इस पर हम डिज़ाइन लगा के स्टिच करेंगे आप वीडियो में देखते रहिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो एक साइड से देखिए मैंने पूरा डिज़ाइन स्टिच कर दिया। अब इसी तरीके से दूसरे साइड भी अच्छे तरीके से बनाते हुए हम स्टिच कर देते हैं। ये देख लीजिए मैंने दूसरे साइड भी कम्प्लीटली बना दिया है डिज़ाइन को। अब इस साइड भी कर देंगे। तो मैंने दोनों साइड से देखिए डिज़ाइन कम्प्लीटली स्टिच करके बना लिया है। अब ये मैंने पट्टी ली है, इसको मैं डबल फोल्ड करके स्टिच कर देती हूँ। तो मुझे थोड़ी सी चौड़ी पट्टी बनानी है। तो देखिए मैंने स्टिच कर लिया। अब इसको मैं उलट कर सीधा कर देती हूँ। अब इसको हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर लीजिएगा और दोनों साइड से इसको हम स्टिच करेंगे। तो एक एक सिलाई दोनों साइड से लगा लेंगे, जैसे मैं लगा के आपको वीडियो में दिखा रही हूँ ऐसे आप भी दोनों साइड से एक एक सिलाई लगा दीजिएगा। तो देख लीजिए मैंने दोनों साइड से कम्प्लीटली पट्टी की सिलाई कर दी है। अब मुझे इसका कच बनाना है तो हम डेढ़ इंच की लंबाई पे इसको कट करेंगे। तो डेढ़ इंच की आप लंबाई लेते हो, पूरे जितने पार्ट्स आए उतने फोल्ड कर दीजिएगा और उतने में हम कट कर देंगे डेढ़ इंच की लंबाई पे इसको। तो देखिए मैंने डेढ़ इंच की लंबाई पे पूरे कच को कट कर दिया है। अब इसको हम स्टिच करेंगे यहाँ से। तो मैं डबल फोल्ड करके फिर इसको स्टिच करूँगी। तो आप वीडियो में देखते रहिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो कहाँ से मैं स्टिच कर रही हूँ आप वीडियो में देख लीजिए। ऐसे आप भी उसी जगह से स्टिच कर दीजिएगा डिज़ाइन को बनाते समय। तो मैं डबल फोल्ड से देखिए स्टिच कर रही हूँ, डबल फोल्ड करके। जितने कच आए उतने कच आप भी स्टिच कर लीजिएगा डबल फोल्ड करते हुए। एक साइड से मैंने स्टिच किया है, दोनों साइड से ऐसे कर देंगे। इस साइड से भी देखिए मैंने डिज़ाइन को स्टिच कर दिया है। अब लेस लगा के इसे मैं डेकोरेट करूँगी। तो मैं लेस ले लेती हूँ और इस साइड से अच्छे तरीके से लेस हम थोड़ा स्टिच करेंगे डिज़ाइन पे। तो मैं कैसे देखिए लेस लगा रही हूँ, आप वीडियो में देख लीजिए। तो पहले मैं गले पे लेस को स्टिच कर रही हूँ, तो मेरा गले पे लेस स्टिच हो चुका है। अब मैं डिज़ाइन पे लेस को स्टिच करूँगी, तो दोनों साइड से डिज़ाइन के हम लेस लगाएंगे।
इस साइड से गले पे भी लगा लीजिएगा लेस। तो मैंने देखिए इस साइड से भी लेस लगा के स्टिच किया है। अब डिज़ाइन पे लगाएंगे तो साइड में देखिए मैं लेस लगा रही हूँ डिज़ाइन के, ऐसे आप भी लगा दीजिएगा। तो देखिए मैंने लेस को स्टिच कर दिया है। दूसरे साइड से भी लेस को स्टिच कर देंगे डिज़ाइन पे। तो मैंने दोनों साइड से लेस को बिल्कुल लगा दिया। अब इसी तरीके से इस साइड भी कर देंगे। तो देख लीजिए मैंने दोनों साइड से कम्प्लीटली पूरा ये लेस आके डिज़ाइन को कंप्लीट कर दिया है। अब मैंने ये कपड़े कट किए, कुछ क्रॉस कटिंग ये कपड़े हैं क्योंकि स्ट्रेचेबल है इसीलिए ये। और मैंने डोरी लिया है। अब डोरी को मैं कैसे बना रही हूँ आप वीडियो में देख लीजिए। तो मैं दो कलर के कपड़े को डबल फोल्ड करते हुए फिर रख के फिर इसके बाद डोरी पे इसको स्टिच करके फ्लावर इसका बनाएंगे। तो ऐसे आप भी बना लीजिएगा। ये देख लीजिए मैंने फ्लावर बना दिया है। इसको मैं उलट कर सीधा कर लूँगी अच्छे से। तो ये देखिए सीधा हो चुका है मेरा फ्लावर, ये बिल्कुल कंप्लीट है। इसी तरीके से हम दूसरे साइड बनाएंगे, लेकिन पहले हम ब्लाउज के इसमें जो है डाल देते हैं इसके डोरियों के अंदर, सॉरी कच के अंदर, फिर इसके बाद दूसरे साइड से भी हम फ्लावर बना देंगे। तो देखिए मैं कैसे इसको कच के अंदर डाल रही हूँ, आप भी ऐसे डाल दीजिएगा पूरा कच में इसको। तो ये देख लीजिए मैंने पूरा डाल दिया। अब इस साइड भी हम फ्लावर सेम ऐसे ही बना देंगे जैसे मैंने उस साइड से बनाया हुआ है। तो मैंने दोनों साइड से देखिए फ्लावर बना दिया है। यहाँ पे हम बांध के आपको दिखा देते हैं। तो इस तरीके से आप बांध लीजिएगा बिल्कुल फ्लावर डिज़ाइन में। ये देख लीजिए मैंने डिज़ाइन को बांध के यहाँ से आपको दिखा दिया है और ये डिज़ाइन बिल्कुल कंप्लीट है। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं बहुत ही हार्ड वर्क करके डिज़ाइन बनाती हूँ। अगर आप कम मुझे कमेंट करके बताएंगे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। और अगर आपको अच्छी लगी डिज़ाइन तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर मेरी कोई designer ड्रेस या ब्लाउज आप परचेज करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लीजिए। और मैं ऑनलाइन सेलिंग करती हूँ, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ जाके मेरे आईडी पे जा सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ। अब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।